नमस्कार दोस्तों, Ekta Recipes में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ रात की बची हुई सब्जी से बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो आप झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। चलिए तो फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने एक कटोरी रात की बची हुई आलू मेथी की सब्जी ली है। हाँ फ्रेंड, कोई भी सब्जी दाल बच जाए तो बाहर ना फेंक। बची हुई दाल सब्जी से आप बहुत ही टेस्टी नाश्ता तैयार कर सकते हैं, जिसके लिए मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है, जिसे मैंने बहुत ही अच्छे से छान लिया है। और अब हम इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा ज़ीरा डाल देंगे। और अच्छा सा टेस्ट देने के लिए हम इसके अंदर एक चम्मच सांभर मसाला डाल देंगे। इसकी जगह आप मैगी मसाला भी ले सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। बची हुई रात की आलू मेथी की सब्जी डाल देंगे। एक प्याज लिया है मैंने बड़े साइज़ का, जिसको बारीक बारीक चॉप कर लिया है, वो भी डाल देंगे। आप इसके अंदर हरी मिर्ची वगैरह भी डाल सकते हैं। अगर और सब्जियाँ ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर ज़्यादा ज़रूरत नहीं है फ्रेंड। इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और पराठे जो है बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं और काफ़ी सॉफ्ट बनते हैं और इस तरह हमारी सब्जी भी काम आ जाती है। तो इसे मैं थोड़ा सा चटपटा बनाना चाहती हूँ, तो इस मैं लाल मिर्च की जगह इसके अंदर आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तो डालें, वरना ना डालें। और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसका डो बनाएँगे। तो पहले आप अच्छे से मिक्स कर लें, आलू को अच्छे से मैश कर लें, फिर ही आप डो बनाएँ। तो आप देख सकते हैं मैंने बहुत अच्छे से मैश कर लिया है, सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर ली हैं। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बनाएँगे। ध्यान रहे पानी थोड़ा-थोड़ा ही डालना है, एक साथ नहीं डालना है, नहीं तो डो पतला हो जाएगा और फिर पराठे जो है वो अच्छे नहीं बनेंगे। तो देखिए फ्रेंड, मैंने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो बना लिया है। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा घी। इससे पराठे भी सॉफ्ट होंगे और हमारे आटे के ऊपर जो है पपड़ी नहीं आएगी। घी के जगह आप ऑयल भी ले सकते हैं और इसे अच्छे से मसल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, मैंने बहुत ही अच्छे से इसे मसल लिया है, आप देख सकते हैं। ये हमारा डो जो है बिल्कुल तैयार हो गया है। इसे पाँच मिनट के लिए मैं रेस्ट पर छोड़ दूंगी। मैंने पाँच मिनट इसे रेस्ट पर छोड़ दिया था। अब हाथों को मैंने बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया है। एक बार अच्छे से और मसल लेंगे और अब हम इसका नाश्ता बनाएंगे।
थोड़ा सा सूखा आटा भी ले लेंगे और एक लोई ले लेंगे। पराठे मोटे पतले आप जैसे बनाना चाहते हो उस हिसाब से लोई ले लें और इसे सूखे आटे में अच्छे से लपेट लें और फिर इसकी एक पतली सी रोटी बना लें। तो देखिए फ्रेंड, मैंने एक पतली सी रोटी बना ली है और अब हम इसे बीच में से काट लेंगे। तीन से चार इंच तक का काट लेना है और फिर ऑयल लगा देंगे। पूरे पराठे के ऊपर ऑयल लगा देंगे। हाथ से भी लगा सकते हैं, चम्मच से भी लगा सकते हैं और फिर इस तरह से त्रिकोना हम इसे फोल्ड करते जाएँगे और थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगाते जाएँगे। इससे पराठा जो है हमारा काफ़ी सॉफ्ट बनेगा। और अब हम इसे वापस से सूखे आटे में लपेटेंगे और इसे हल्के हाथ से बेल लेंगे। बार बार सूखा आटा ना लगाएँ, बस एक बार ही लगाएँ। तो देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा पराठा जो है बन गया है। और अब हम इसे सेकेंगे। सेकने के लिए मैंने गैस पर एक लोहे का तवा रखा है। तवा जो है बहुत अच्छे से गर्म हो गया है और ये पराठा हम तवे के ऊपर डाल देंगे और पराठे को हम एक तरफ से अच्छे से सिकने देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। ध्यान रहे ये वाले पराठे जो है बहुत जल्दी सिकते हैं, तो गैस का फ्लेम आप लो या मीडियम ही रखें, हाई ना रखें, नहीं तो पराठा जो है वो जल जाएगा। बहुत ही टेस्टी और सॉफ्ट पराठे बनते हैं फ्रेंड। रात की बची हुई कोई भी सब्जी या दाल हो, आप उससे बहुत ही टेस्टी नाश्ता तैयार कर सकते हैं। मैंने पराठे बनाए हैं, आप पूड़ी भी बना सकते हैं और पराठे भी बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार होता है और इस तरह से हमारी बची हुई दाल सब्जी भी काम आ जाती है। तो देखिए हमारा मेथी आलू प्याज का पराठा बहुत ही जल्दी तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छे से सीख जाता है। ये धीमी आंच पे ही बहुत ही अच्छे से सीख जाता है फ्रेंड, पर अच्छे से दबा दबा के सेकें ताकि अंदर तक अच्छे से सीख जाए, ये कच्चा ना रहे। तो देखिए ये पराठा सीख गया है बहुत ही अच्छे से चारों ओर से। और इसी तरह हम दूसरा पराठा भी सेक लेंगे। एक तरफ से अच्छे से सिकने देंगे, फिर हम इसे पलट देंगे। इस ये पराठा भी हमें धीमी आंच पर ही सेकना है। ये क्या फ्रेंड्स, सभी पराठे हमें धीमी आंच पर ही सेकने हैं, हाई फ्लेम पे नहीं सेकने हैं, नहीं तो पराठे जल जाएंगे, खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो देखिए तो ये पराठा भी हमारा तैयार हो गया है। अगर आप तिरकोने पराठे नहीं बनाना चाहते हैं तो आप गोल पराठा भी बना सकते हैं। तो ये पराठे को पहले हम बाहर निकाल लेंगे और रोटी की तरह ही आप उसे गोल बेल लें, पर थोड़ा सा मोटा बेलें, हल्का सा मोटा, ज़्यादा मोटा नहीं। और इसे भी हम उलट पलट करते हुए ऐसे सेक लेंगे। तो फ्रेंड, तिरकोने बनाने हैं तो उस तरह से बना लें, गोल बनाने हैं और जल्दी बनाने हैं तो आप इस तरह से गोल पराठे भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनते हैं। देखिए, मैंने चार पराठे बना लिए हैं और अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे, जिससे पराठे में शाइन भी आ जाएगी और पराठा खाने में टेस्टी भी लगेगा। और आप बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, जिसके लिए भी बनाएं तो थोड़ा सा घी या बटर इस पे ज़रूर लगाएं, क्योंकि इससे पराठा दिखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी टेस्टी लगता है। तो चारों पराठों पे मैं थोड़ा थोड़ा सा घी लगा दूंगी, ज़्यादा घी नहीं लगाएंगे, बिल्कुल थोड़ा सा। पराठे में बहुत ही अच्छी सी शाइन आ जाती है। और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो मैंने नींबू और आम के अचार और दही के साथ इसे सर्व किया है फ्रेंड। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और काफ़ी सॉफ्ट पराठा बनकर तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके यह टेस्टी पराठे कैसे बने। तो फ्रेंड, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और Ekta Recipes चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को ज़रूर दबाएं मेरे आने वाली वीडियो को देखने के लिए। मुझे आपके प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है फ्रेंड। प्लीज़ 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 मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।